हरिओम प्रिय दर्शकों, मैं हूं Pt Balralm Pandey, हाजिर हूं 6 December 2022 Aaj Ka Rashifal लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा बीतने वाला है और किन राशि वालों को जरूरत है पूरे दिन को सावधानीपूर्ण बिताने की। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन धनदायक रहेगा। आज यदि आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या कोई काम रुका हुआ था तो उसे आप करेंगे तो आज आपको सफलता प्राप्त होगी। बात करें निवेश की तो निवेश कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में भी आज लाइफ पार्टनर, लव पार्टनर का सहयोग मिलने वाला है, परंतु आपको उत्तरार्ध में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। उत्तरार्ध आते आते कुछ आपको पेटजन्य तकलीफें या मानसिक टेंशन हो सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। बात करें स्टूडेंट की तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन बेहतर रहेगा। आज आपको सफलताएं मिलेंगी। कल की मेहनत आज आपको फल देने वाली है, तो आज का दिन स्टूडेंट के लिए बेहतर रहेगा, परंतु उत्तरार्ध में अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखना है। वृष राशि। वृष राशि के लोगों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज आपको किसी से छोटी-छोटी बातों में भिड़ना नहीं है, क्योंकि छोटी-छोटी बातों से बड़ी समस्या खड़ी हो सकती है, तो आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना है। और बात करें निवेश की तो निवेश कर सकते हैं, परंतु अच्छे से जांच परख के और फिर निवेश करें। दाम्पत्य जीवन के लिए भी आज का दिन बेहतर रहेगा। आज लाइफ पार्टनर, लव पार्टनर का सहयोग मिलने वाला है और वर्क प्लेस में लोगों का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे आपके सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे। बात करें स्टूडेंट की तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज आपको संघर्ष अधिक करना पड़ेगा और रिजल्ट कम मिल सकता है, तो आज आपको मेहनत करने से पीछे नहीं हटना है। आज को बेहतर बनाने के लिए, आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए आपको मूल बात ये ध्यान रखना है कि किसी से भी भिड़ना नहीं है। छोटी-छोटी बातों को लेके किसी से वाद विवाद नहीं करना है, तो दिन को बेहतर बनाया जा सकता है। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन इच्छा पूर्ति का दिन है। आज जो भी आपके काम पहले से अटके हुए थे उन्हें आप कर सकते हैं, तो वो बनते हुए दिखाई देंगे। यदि आप कोई काम सरकारी क्षेत्र से, सरकारी सेक्टर से जुड़ा हुआ था और नहीं हो रहा था तो उसे आज आप कर सकते हैं, तो उसमें आपको सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। बात करें स्टूडेंट की तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। खासकर यदि आप मैनेजमेंट फील्ड से हैं या मेडिकल क्षेत्र से हैं तो आपको सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। और बैंक सेक्टर से यदि कोई काम आपका जुड़ा हुआ हो और नहीं हो रहा था तो उसे आज करेंगे तो आपको सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दाम्पत्य जीवन में आज सामान्य रहने वाला है। उत्तरार्ध में कुछ मनमुटाव हो सकता है।
और बा, बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य आज कुछ मानसिक टेंशन हो सकता है या तो आलस्य हो सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें तो दिन बेहतर जा सकता है। कर्क राशि, कर्क राशि के लोगों के लिए आज बहुत ज़रूरी है कि यदि आप यात्रा का विचार बनाए हैं तो यात्रा आज करने से बचें, क्योंकि यात्रा करने से आज कुछ चोट चपेट लग सकती है, यात्रा हानिकारक रह सकती है, तो यात्रा करने से बचें। बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, परंतु उत्तरार्ध आते आते कुछ पेटजन्य तकलीफें हो सकती हैं, तो खान पान में संयम रखें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। बात करें निवेश की तो निवेश करने से आज बचें, निवेश करना आज के लिए अच्छा नहीं रहेगा। दाम्पत्य जीवन में भी आज कुछ कड़वाहट आ सकती है, दाम्पत्य जीवन में कुछ आज मनमुटाव हो सकता है, तो अपने वाणी में कंट्रोल रखना है और आलस्य से बचना है। आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए आपको आलस्य से बचना और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना ये सबसे श्रेष्ठ मंत्र रहेगा। और बात करें स्टूडेंट की तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। सिंह राशि, सिंह राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा, क्योंकि आज घर के सदस्यों से मनमुटाव हो सकता है, घर में आपस में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, तो आज आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना होगा। बात करें निवेश की तो निवेश करने से आज बचें और दाम्पत्य जीवन भी आज बहुत श्रेष्ठ नहीं कहा जाएगा। ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन संघर्षपूर्ण रहेगा। और आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए आपको कर्म करने से पीछे नहीं हटना है, हर काम को पूरे जोश के साथ, पूरे प्लानिंग के साथ करना है। ज़्यादा तो बेहतर ये है कि आज का दिन कल क्या करना है, आगे क्या करना है, उसके लिए आप प्लानिंग बनाएं, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जो पुराने काम थे उन्हीं को बेहतर ढंग से करने की कोशिश करें तो दिन ज़्यादा बेहतर रहेगा। कन्या राशि, कन्या राशि के लोगों के लिए आज बहुत ज़रूरी है कि आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आज कुछ गुप्त रोग संबंधित तकलीफें हो सकती हैं, या आपको पहले से कोई गुप्त रोग था या गंभीर बीमारी थी वो पुनः तकलीफ दे सकती है। और निवेश करने से आज बचना चाहिए। यदि निवेश करना ही चाहते हैं तो उत्तरार्ध में करें। और जो भी आज समस्याएं होंगी तो आज उत्तरार्ध आते आते लास्ट में आपको सफलता मिल सकती है। अर्थात यदि प्रा-, प्रातःकाल पूर्वार्ध में काम बिगड़ते हुए आपको दिखाई देंगे, परंतु उत्तरार्ध आते आते लास्ट में आपको सफलता मिलेगी। तो आपको मेहनत करने से, संघर्ष करने से पीछे नहीं हटना है। तो यदि आज आप पूरे जोश के साथ, पूरे प्लानिंग के साथ हर काम को करने की कोशिश करेंगे तो आपको लास्ट में अंतोगत आपको सफलता मिल जाएगी। ये स्टूडेंट की बात करें तो आज का दिन स्टूडेंट के लिए बेहतर रहेगा। आज आपको नई सफलताएं मिल सकती हैं। और यदि आप बिजनेस से जुड़े हुए हैं तो निवेश उत्तरार्ध में करें, पूर्वार्ध में ना करें।
और यदि कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो सायंकालीन का समय ज़्यादा बेहतर रहेगा। और बात करें दाम्पत्य जीवन की तो थोड़ा सा पूर्वार्ध में कुछ मनमुटाव रहेगा, परंतु उत्तरार्ध आते आते सब चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। तो आज को आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए आपको मेहनत करनी है और पूरे लगन से हर काम को करना चाहिए। तुला राशि, तुला राशि के लोगों के लिए आज का दिन सफलतादायक रहेगा। यदि आप कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या कोई पुराने काम थे जो अटके हुए थे, नहीं हो रहे थे, तो आज आप कर सकते हैं, आपको सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो आज दाम्पत्य जीवन बेहतर रहने वाला है। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहतर रहेगा। बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य आज सामान्य रहेगा, परंतु आपको इस बात का ध्यान कर रखना है कि जो भी काम करना है तो पूर्वार्ध में ही कर लें। शाम को छः बजे से पहले ही जो भी काम हो उसे कर लें। निवेश की बात करें तो पूर्वार्ध में निवेश करें, क्योंकि उत्तरार्ध सही नहीं रहेगा। उत्तरार्ध में कुछ चिंताएं हो सकती हैं और मानसिक टेंशन भी हो सकता है। और उत्तरार्ध में निवेश करने से बचें। जो भी काम करना हो पूर्वार्ध में कर लें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा। जो भी काम हो तो आज उत्तरार्ध में करें, क्योंकि पूर्वार्ध में यदि कोई काम करते हैं तो उसमें समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए। आज कुछ पेटजन तकलीफें या कुछ कमर से संबंधित तकलीफें, दर्द आदि हो सकता है। बात करें निवेश की तो निवेश करने से बचें, परंतु उत्तरार्ध में निवेश कर सकते हैं। आज आपको किसी से भिड़ना नहीं है, किसी से छोटी-छोटी बातों में लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, क्योंकि आज का दिन बेहतर नहीं है। आज लोग आपके ऊपर भारी हो सकते हैं और यदि आप किसी से लेन देन करना चाहते हैं, कोई बड़ी डील करना चाहते हैं तो आज आपको नहीं करना चाहिए। आज बड़ी डील करने से समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं और पैसा फंस सकता है, तो निवेश करने से आज बचें। और बात करें पैसे की लेन देन की तो आज पैसे का लेन देन ना करें। और यदि आप कहीं यात्रा करना चाहते हैं तो यात्रा करने से भी आज आपको सावधानीपूर्ण यात्रा करना चाहिए। यात्रा करने से कुछ समस्याएं हो सकती हैं। तो बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दाम्पत्य जीवन आज सामान्य रहने वाला है और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन संघर्षपूर्ण रहेगा। आज आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो भी काम करें तो उत्तरार्ध में करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। पूर्वार्ध में करने से समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। धनु राशि, धनु राशि के लोगों के लिए आज का दिन सफलतादायक रहेगा। आज आप निवेश कर सकते हैं। निवेश करने से आज आपको लाभ प्राप्त होने वाला है। आज आपके मन की इच्छाएं पूरी होने वाली हैं। जो भी काम आप बहुत समय से सोच रहे थे वो काम होते हुए दिखाई देंगे। आज बड़ों बुजुर्गों का आपको सहयोग प्राप्त होगा, आशीर्वाद प्राप्त होने वाला है, जिससे सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे।
और आज आपको बड़े भाई का सहयोग प्राप्त होगा। यदि बड़े भाई के बीच में कुछ मनमुटाव था तो वो आज दूर होता हुआ दिखाई देगा। बात करें स्टूडेंट की तो स्टूडेंट के लिए आज का दिन सफलतादायक रहेगा। आज आपको मनचाही सफलता मिलने वाली है। खासकर यदि आप मैनेजमेंट फील्ड से हैं तो आज आपको विशेष सफलता मिलने वाली है। आज यदि कोई बैंकिंग क्षेत्र से काम रुका हुआ था, फाइनेंस का काम कोई रुका हुआ था, तो आज उसे आप कर सकते हैं। और आज के दिन सब कुछ बढ़िया है, परंतु आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आलस्य करने से बचना है। थोड़ा आलस्य हो सकता है, बाकी पूरा दिन बेहतर रहने वाला है। मकर राशि, मकर राशि के लोगों के लिए आज कहीं यात्रा का मौका मिल सकता है और यात्रा लाभदायक रहेगी। आज यदि कोई गाड़ी वाहन आप लेना चाहते हैं या ज़मीन घर लेना चाहते हैं तो आज का दिन बेहतर रहेगा। आज आपको कोई बड़ी डील मिल सकती है और सरकारी सेक्टर से कोई काम रुका हुआ था तो आज उसे आप कर सकते हैं, तो सफलता मिलती हुई आपको दिखाई देगी। और आज हर काम को माता पिता का आशीर्वाद लेके करें तो आज आपको विशेष सफलता मिल सकती है। और बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य भी आज बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन में आज खुशनुमा माहौल रहने वाला है और यदि आप किसी को प्रपोज करना चाहते थे तो आज का दिन बेहतर रहेगा। निवेश के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, निवेश आप कर सकते हैं। और व्यापारियों के लिए खास आज दिन रहने वाला है। आज को, आज आपको विशेष सफलताएं मिलने वाली हैं। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत बेहतर रहने वाला है। आज आपको नई नई सफलताएं मिलने वाली हैं। जो भी काम रुके हुए थे वो आज बनते हुए दिखाई देंगे। यदि आप कोई निवेश करना चाहते हैं तो निवेश करने के लिए आज का दिन बेहतर रहेगा। बस आपको अच्छे से रिसर्च करके और उसके बाद ही निवेश करना है। बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। आज पूरा दिन एनर्जी से भरा रहेगा। आज यदि भाई बहनों के बीच कुछ मनमुटाव था तो वो दूर होता हुआ दिखाई देगा और भाई बंधुओं के बीच में प्रेम बढ़ने वाला है। और यदि आप कोई परीक्षा प्रतियोगिता में भाग लिए हुए थे तो आज आपको कुछ खुशखबरी मिल सकती है। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सफलतादायक रहेगा। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो दाम्पत्य जीवन में आज खुशनुमा माहौल रहने वाला है। आज का दिन बेहतर रहेगा। बस आपको अहंकार से बचना है, क्रोध से बचना है। कोई भी काम करते समय किसी के ऊपर क्रोध नहीं करना है तो दिन बेहतर बनाए। मीन राशि, मीन राशि के लोगों के लिए आज का दिन सफलतादायक रहने वाला है। आज आप निवेश यदि करना चाहते हैं तो आज आपको विशेष सफलता मिलेगी।
बात करें स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य में आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। आज कुछ गुप्त रोग संबंधित तकलीफें हो सकती हैं या हाथ पैरों में दर्द हो सकता है, तो आज आप अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो आज पार्टनर का सहयोग मिलने वाला है। वर्क प्लेस में भी लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। यदि कोई सरकारी सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर से कोई काम रुका हुआ था तो वो आज बनता हुआ दिखाई देगा। आज घर में खुशी का माहौल रहने वाला है। आज घर परिवार के लोगों का सहयोग प्राप्त होने वाला है। तो आज का दिन बेहतर है। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहतर रहने वाला है। बस आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, बाकी पूरा दिन अच्छा बीतने वाला है। तो दर्शकों, ये रहा मेष राशि से मीन राशि तक का आज का राशिफल। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हरिओम।